जय हिंद एवरीवन।
जय हिंद।
जय जय हिंद। तो आज हम इकट्ठा हुए हैं आर्मी अग्निवीर में होने वाले साइकोमेट्रिक यानी आपकी मेंटल एडाप्टेबिलिटी टेस्ट के लिए, ठीक है।
Yes sir.
उसमें कुछ सिचुएशंस दी जाती हैं और ऑप्शनल आपके कुछ ऑप्शंस दिए जाते हैं, उसके बेस पे आपको ऑप्शन में आंसर देना होता है, ठीक है।
Yes sir.
उससे आपकी मानसिकता चेक की जाती है कि आप आर्मी के लिए कितने कैपेबल हैं कि नहीं। कोई सिचुएशन आ गई आपके सामने तो आप उस सिचुएशन पर कैसे रिएक्ट करेंगे, क्योंकि army is the best things कि आप सिचुएशन को कैसे हैंडल कर सकते हैं, ठीक है।
Yes sir. Yes sir. Yes sir.
तो उस क्वेश्चंस पे हम कुछ आंसर्स डिस्कस करेंगे, ठीक है। तो क्या आप लोग रेडी हैं?
Yes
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 sir.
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 ठीक है, तो आपके सामने है एक सिचुएशन, ठीक है। अंकित है, ठीक है। अंकित का सपना था आर्मी ज्वाइन करने का और मेडिकल के बाद उसको पता चला कि वो आर्मी में भर्ती के लायक नहीं है, मतलब वो मेडिकल आउट हो गया है, ठीक है।
Yes sir.
तो अंकित क्या करेगा? आपके पास ऑप्शन है। ऑप्शन ए, क्या अंकित अपने सीनियर से लड़ने लगेगा या ब्लेम करेगा कि मेरा क्यों नहीं हुआ सिलेक्शन, ठीक है। बी ऑप्शन है कि वो सुसाइड कर लेगा। फिर सी ऑप्शन आपके सामने है, दोबारा से अपने मेडिकल की कमी को ख़त्म करके अगली बार फिर से ट्राई करेगा, ठीक है।
Yes.
और फोर्थ नंबर डी ऑप्शन है, दोबारा कभी Indian Army में नहीं आएगा, ठीक है, ना ही अपने परिवार या फ्रेंड्स रिलेटिव को आने के लिए सजेस्ट करेगा। तो आप लोग बताइए, आप ऐसी सिचुएशन में क्या करेंगे?
ऑप्शन थ्री के साथ जाना चाहूँगा।
हम्म।
हाँ
मैं ऑप्शन थ्री के साथ इस वजह से जाना चाहूँगा कि अगर देखिए जेनेटिक प्रॉब्लम है तो उनको भी सही किया जा सकता है, अदर देन हाइट हाइट का इशू रहता है कि वो नहीं सही हो सकती है।
इम्प्रूव किया जा सकता है। हर को हो सकता है।
हाइट एक ऐसा मुद्दा हो जाता है जिस वजह से क्या कहते हैं कि हमारी जिसको हम मतलब हटा नहीं सकते हैं, ये हमारा जेनेटिक्स प्रॉब्लम की वजह से हो जाता है। इस वजह से बहुत सारी दिक्कत हो जाती है।
हाँ।
और अब बस हाइट को अलावा छोड़ के अगर हम कोई भी ऐसा प्रॉब्लम देखें तो जेनेटिक्स प्रॉब्लम के अंदर नहीं आता है।
बाकी सब में ना होता है।
इस वजह से एक हाइट ही सबसे ज़्यादा रिन्यूअल रहता है कि हम हाइट को छोड़ के और सब कुछ चीज़ को हटा सकते हैं, इंप्रूव कर
इम्प्रूव कर सकते हैं।
यस सही, बिल्कुल सही।
सकते हैं।
और बहुत सारी एक्सरसाइज है जिससे
हम्म।
क्योंकि उसमें मेडिकल
कि जिसकी वजह से हम अपनी
हम अपने
इशू को अपने
मेडिकल इशू है जो उसको क्लियर कर सकते हैं।
मेडिकल इशू क्लियर
और हेल्दी फूड भी हमारे जीवन के लिए बहुत आवश्यक रहता है, मतलब
क्लियर कर सकते हैं। ग्रीन वेजिटेबल्स हेल्दी फूड
ठीक।
कि उससे हम लोग अपनी बॉडी को फिट रख सकते हैं, जिसमें हम मेडिकल को क्लियरली पास कर सकते हैं।
वगैरह कर सकते हैं। कर सकते हैं। इसीलिए option C is the best.
Best है।
तो हम अपने मेडिकल को इम्प्रूव करेंगे।
तो आप चारों लोग ऑप्शन सी के साथ जाना चाहेंगे।
Yes sir.
Yes sir.
Option
नेक्स्ट क्वेश्चन थोड़ा सिंपल ही है कि व्हाट इज ऑरेंज, ठीक है। Option A colour, option B a flavour, option C a taste, option D all the above.
तो
सर सबसे पहले तो हम टेस्ट की बात करते हैं तो टेस्ट एक सबसे अच्छा फल माना जाता है हमारी सबसे स्वास्थ्य को अच्छा चीज़ पहुँचाने के लिए।
हम्म।
इसमें सबसे पहले ऑरेंज का काम आता है तो ये सबसे पहले हम देखते हैं तो इसमें लाइट रहती है, चमक रहती है, तो ये कलर को शो एक्चुअली करेगा ही करेगा। दूसरा सर इसका फ्लेवर खाने के बाद एकदम एक मिठास जैसी होती है हमारी, मतलब पूरे टेस्ट को, मतलब मेंटेलिटी को एकदम अच्छे मूड में बना देता है। और सर तीसरा होता है कि हमारा टेस्ट, टेस्ट हो गया, टेस्ट में
हम्म।
बिना टेस्ट के कोई भी चीज़ चीज़ अच्छी नहीं लगती।
बिना टेस्ट के कोई भी चीज़ अच्छी लगती नहीं है।
बिना टेस्ट के कोई भी चीज़
हाँ, तो इस वजह से
इसलिए हम लोग ऑल ऑफ these में
इसके ऑप्शन डी
All of मतलब
ऑप्शन दिया
मतलब तीनों
मतलब
तीनों ऑप्शन अप्रोप्रिएट
ऑप्शन सही होने
option D all the above कि
हैं sir.
यस sir
yes sir
orange एक कलर भी है, एक फ्लेवर भी है और एक
भी है फ्लेवर भी है और टेस्ट भी
टेस्ट भी है।
टेस्ट भी है। तो आप लोगों ने दो आंसर तो काफ़ी अच्छे दिए, तो अब हम थर्ड ऑप्शन के लिए जाते हैं, ठीक
थर्ड
Yes sir
है?
क्वेश्चन है
कि तुम्हारा एक दोस्त नदी में डूब रहा है, ठीक है, और तुम्हें भी तैरना नहीं आता, तो ऐसी सिचुएशन में क्या करोगे?
yes sir yes sir
तीसरा क्वेश्चन आपके लिए है कि तुम्हारा एक दोस्त नदी में डूब रहा है, ठीक है, और तुम्हें तैरना नहीं आता, ठीक है, तो ऐसी सिचुएशन में आप क्या करोगे?
yes sir yes sir
ऑप्शन ए है कि आप आसपास की कोई पॉसिबल वस्तु ढूंढोगे, उसकी हेल्प से उसको बचाओगे। दूसरा क्या है कि आप भी कूद कर उसके साथ डूब कर मर जाओगे, ठीक है। तीसरा है कि आसपास चिल्लाओगे मदद के लिए। और फोर्थ नंबर है कि आप डर कर भाग जाओगे। तो आप
मैं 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 होता तो मैं अगर उस बंदे की जगह होता तो सर मेरे पास जो पॉसिबल ऑब्जेक्ट होता मैं उसको मतलब उससे उसको बचाने की कोशिश करता।
option मैं
अगर मेरे पास वहाँ पे कुछ नहीं जो मैंने पहन रखा है शर्ट और पैंट वगैरह उसका भी रोप बनाकर सर मैं उसको बचाने की कोशिश करूँगा पूरी तरीके से।
उसी से
और मतलब सर आसपास चिल्लाने का कोई फ़ायदा नहीं है क्योंकि
फ़ायदा नहीं है क्योंकि
हम्म
उधर पे डर का माहौल सर कोई आने में टाइम लगेगा तब तब तक हो सकता है वो डूब सकता है।
आने में आने वाले आने वाले टाइम लग जाएगा तब तक वो डूब जाएगा।
हाँ
क्योंकि उसको आने में टाइम लग जाएगा और डर के भागना ये कोई बात नहीं हुई। अपने दोस्त को छोड़ के डर के भागना ये तो कायरता की बात हुई।
कायरता की बात है।
इसीलिए हम डर के भागेंगे नहीं हम option
हाँ, being army person you have to brave always.
yes
army person option number
ठीक है, तो
ऑप्शन नंबर वन हम लोग उसको बचाने की
one कोशिश
बचाएँगे।
कोशिश करेंगे जो पॉसिबल हो
करेंगे वो वस्तु
वो
सकेगा।
है।
सब करेंगे उस
फोर्थ सिचुएशन है आपके पास कि आप अग्निवीर का फिजिकल देने गए हो, ठीक है,
यस
यस सर
आपके घर से किसी का कॉल आता है कि आपकी दादी को दिल का दौरा पड़ गया और तुरंत फ़ोन कट जाता है। तो ऐसी सिचुएशन पे आप लोग क्या करेंगे? आप लोग के पास ऑप्शन ए है कि आप तुरंत फिजिकल छोड़ करके अपने दादी के पास जाओगे, अपने घर चले जाओगे। दूसरा ऑप्शन ये है कि आप लोग वहीं रुकोगे, अपने फिजिकल दोगे, ये सोच कर कि आपने इस एग्ज़ाम के लिए एक साल तैयारी करी है और ये मौका बार बार नहीं आता है, फिर आप अपना फिजिकल देकर घर जाओगे तब उसके बाद। तो ऐसे सिचुएशन में आप लोग क्या करोगे?
सर सबसे पहले तो ये सबसे ये क्वेश्चन जो था ये हमारे मेंटालिटी एप्टीट्यूड को एकदम बढ़िया तरीके से पता लगा सकता है, क्योंकि ये क्वेश्चन हमारे क्या कहते हैं आर्मी की डिसिप्लिन और आर्मी आर्मी की मेंटालिटी के ऊपर विचार विमर्श करके बनाया गया है। तो आपका इसका ओपिनियन यही हो सकता है कि क्या कहते हैं कि अग्निवीर में क्या क्या सिचुएशन है, आप लोग इसको हैंडल कर सकते हैं, टेकल ऑन कर सकते
यस सर अच्छा। पहले हम क्या करेंगे अपना फ़िज़िकल देंगे क्योंकि अग्निवीर साल में एक बार आता है और हम साल भर उसके प्रैक्टिस करते हैं।
हम्म हाँ राइट हम्म
साल भर प्रैक्टिस करने के बाद हम अभी तक हमें ये नहीं पता है कि मेरी दादी एक्सपायर हुई है कि वो है।
हम्म राइट
उन उनके लिए मैं किसी फ्रेंड को इन्फॉर्म करके फिर उसके बाद मैं अपना फ़िज़िकल दूँगा। उसके बाद फिर फ़िज़िकल ख़त्म होने के बाद अपने कोच से बात करके मैं फिर घर जाऊँगा।
तो जैसे इन्होंने बताया कि मैं अपने रिलेटिव्स को कॉल करूँगा तो वैसे मेरा भी यही होगा कि मैं पहले अपने रिलेटिव्स या किसी फ्रेंड को कॉल करूँगा।
आपके क्या राय है इसमें?
मैं बोलूँगा कि आप जाइए मेरे यहाँ, मेरी दादी को देखिए और तब मैं अपना फ़िज़िकल पूरी तरह से पूरे मन से कंप्लीट करके वहाँ से फिर जब वापस वापस मैं अपने जो ट्रेनर हमारा होगा उससे परमिशन लेके कि सर अपनी प्रॉब्लम बता के उससे फिर घर आऊँगा, तब अपनी दादी को देखूँगा आके।
सर क्योंकि आर्मी में सबसे मेन रोल होता है कि क्या कहते हैं हम के देश को लेके चलना, नेशनल के सारे लोग को चल के लेके चलना।
डिसिप्लिन
अगर हम एक परिवार को देखते हैं तो ऐसे हमारे भारत की जो आर्मी है ऐसे चल नहीं सकती है, या किसी भी देश की आर्मी चल नहीं सकती है।
क्योंकि हमारी बात
इसके ओपिनियन पे आप किसी भी देश की आर्मी को देखें तो एक नेशनल के लिए कार्य करती है, ना कि अपने परिवार के लिए करती है।
करते
पर्सनल के लिए कभी नहीं काम करती है।
और सबसे सर पहला ओपिनियन हमारा ये है कि अब जो अग्निवीर की आ रही है, ये चार साल की वैकेंसी होती है, तो हमको देश सेवा करने का एक सबसे बढ़िया अपॉर्चुनिटी मिलता है।
डिसिप्लिन वो मिलता है।
तो हम सबसे पहले अपने एक नेशनल को देखेंगे, अपने भारत को देखेंगे, उसकी आर्मी को देखेंगे, उसके बाद हमारा आता है परिवार। तो सर हम लोग का ओपिनियन सबका परिवार का यही जाता है कि सबसे पहले हम नेशनल की देश सेवा करें।
क्यों? क्योंकि वो पहले मेंटल स्टेबिलिटी चेक करता है। और उस सिचुएशन में अगर हम चले जाएँगे पहले अपने गार्जियन को मतलब दादी को हार्ट अटैक आया है मतलब नहीं होना
हाँ कि ऐसे सिचुएशन में इमोशनल नहीं होना
हम लोग
चाहिए।
है।
हमेशा डिसिप्लिन रहना चाहिए मेंटल स्टेबल रहना चाहिए।
इमोशनल इसी नहीं होंगे।
और हम इसीलिए हम पहले अपने फ़िज़िकल को कंप्लीट
हम्म।
और
करेंगे और रिलेटिव से किसी से कह इन्फॉर्म करा के दादी को हॉस्पिटल में भर्ती कराएँगे।
और हमारा सबसे बढ़िया है कि पहले हम सबसे पहले देश को देखेंगे, ना कि खुद को अपने घर को परिवार को देखेंगे।
ठीक खुद को देखेंगे।
सबसे
यस सर
एक आर्मी पर्सन अपने
पहले हमारे लिए देश बड़ा होना चाहिए था।
देश को सबसे पहले देखता है।
देश को सबसे पहले रिप्रेजेंट करता है, अपने देश को सबसे पहले रिप्रेजेंट करता है और मतलब परिवार उसका सेकेंडरी आता है और
मेजोरिटी अपने देश को दे पहले देता है वो। होता है।
हम्म।
परिवार को सेकेंडरी पे ही देखना चाहिए, क्योंकि मतलब आप अपने पूरे जब कंट्री को देखते तो आपकी पूरी कंट्री ही एक परिवार आप की तरीके देखना पड़ता है आपको।
तो देश आपकी आपकी पूरी कंट्री की ज़िम्मेदारी आ जाती है एक तरह से।
बिल्कुल सही कह रहे हैं मेरे दोस्त।
आप पूरी कंट्री की ज़िम्मेदारी आ जाती है, इसलिए हम अपने फैमिली को बाद में देखेंगे।
ठीक।
सबसे पहले नेशनल अपने मतलब देश को ध्यान
हमारे लिए सबसे बड़ा नेशन नेशनल है हमारे लिए बस, उसके बाद परिवार है बस।
देंगे। देश है। यस
ठीक।
सर इसी ओपिनियन के साथ हमें साइकेट्रिक टेस्ट के बारे में आज पता चला कि Major Kalshi Classes में हम कैसे आए, कैसे ये वीडियो पड़ा है। सर आज तक ये सोशल मीडिया पे ये अभी एक भी वीडियो नहीं पड़ा है, इस वजह से सारे बच्चों को बहुत ज़्यादा जो इसमें अग्निवीर की तैयारी करके पेपर रिटर्न निकालेंगे, फिजिकल के लिए जाएंगे, तो सर इस वजह से ये साइकेट्रिक टेस्ट में दिक्कत होगा।
यस सर करे
तो इस वजह से Major Kalshi Classes ऐसा सर सर पहला वीडियो ये जा रहा है।
की तरफ़ से ये जो वीडियो शूट हुआ है इसके ज़रिए उनको पता चलेगा कि साइकेट्री टेस्ट कैसे होता
तो जैसा कि अभी हमने चार क्वेश्चंस किए, ठीक है, चार सिचुएशन दी,
है। Yes sir
Yes sir.
आप लोगों ने बहुत रिलेवेंट आंसर भी दिया। ऐसे ही आर्मी, अभी आर्मी जीडी में जो अग्निवीर है, आर्मी ने अभी एक नया शेड्यूल या अप, अपने में ऐड किया कि अब वो एडाप्टेबिलिटी टेस्ट लेंगे, सिचुएशन
adaptability test
Yes sir.
लेंगे। पहले ऐसे एयरफोर्स में होता था, इवन कि MKC में Major Kalshi Classes में एयरफोर्स के एसआरटी फेज़ टू की तैयारी काफ़ी अच्छी चलती है। तो अभी आर्मी के लिए भी फेज़ टू जो भी एसआरटी होगी, एडाप्टेबिलिटी टेस्ट है, ठीक है, इसके बैचेस स्टार्ट हैं।
टेस्ट हो गया।
आप अपने दोस्तों को जो आर्मी में जाना चाहते हैं, कई लोगों का होता है कि फेज़ वन निकल गया, फेज़ टू में रह
जी सर।
फ़ेज़ टू में।
जी सर।
गए, कि फिजिकल का दिक्कत हो गया। तो अभी जब ये नया आगे एडाप्टेबिलिटी टेस्ट की ऐसी सिचुएशन आपको दी जाएगी, तो इसकी ट्रेनिंग, कंप्लीट ट्रेनिंग आपको ऑफलाइन और ऑनलाइन बैचेस हैं हमारे, तो आप, आप खुद तैयारी कर ही रहे हो, फिर अपने रिलेवेंट रिलेटिव, अपने दोस्तों को बताइए कि हाँ कि ऐसे सिचुएशंस आएंगी आपके पास, तो आप इसको कैसे टैकल करोगे।
Yes sir.
Yes sir.
क्योंकि एक बच्चा जो होता है वो भले से कितना भी बड़ा हो जाए, लेकिन उसको चीज़ों जब बताएंगे नहीं तो हम वो अपनी मेंटल एबिलिटी को कैसे टेस्ट करेगा। तो मेजर कलसी आपको चीज़ों बताएगा कि आप इस सिचुएशन में ये करोगे, उसके उसी से इसी को रिलेट करके आप, आप अपने फ्यूचर में पॉसिबल ऑप्शंस ढूंढ सकोगे अच्छी से ऐसी सिचुएशन में।
ये ये बोलो ये बोलो।
एक तो मेजर कैल्सी में क्या है कि आपको आर्मी में, चाहे आप आर्मी में जाओगे उससे पहले उसमें क्या-क्या इन फ्यूचर सिचुएशंस आएंगी, आपके पास कौन-कौन से प्रॉब्लम्स आएंगी, उन सब की प्रिपरेशन कि आप उन सब चीज़ों पे कैसे रिएक्ट करोगे, कैसे आंसर करोगे, इन सब की क्लासेस हैं ऑफलाइन ऑनलाइन। तो जो भी आर्मी की प्रिपरेशन कर रहे हैं आप अपने रिलेटिव फ्रेंड्स को बताइए कि ऐसे सिचुएशन में हमने ये आंसर किया बिकॉज वी आर स्टूडेंट, ठीक है। तो वो भी इन फ्यूचर अपने फ्यूचर को परसीव कर सके, आर्मी ज्वाइन करके अग्निवीर में जो भी अडाप्टेबिलिटी टेस्ट है, फेज वन फेज टू सब चीज़ की तैयारी।